Hello friends, welcome to Roshan Ki Class YouTube channel. आप सभी का आज की इस RRB NTPC exam analysis की वीडियो में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं 13 मार्च 2nd shift के यहाँ पे जीके जीएस और करंट अफेयर के जितने भी क्वेश्चन आपके आए हुए थे वो सारे क्वेश्चन यहाँ पे सटीक विद आंसर देखेंगे, मतलब 100% सटीक आंसर देखेंगे। और आप लोग अगर आज का एग्जाम दे के आए हैं 2nd shift का तो आप ज़रूर कमेंट करिए कि ये क्वेश्चन आए हुए थे, क्योंकि मैं यहाँ पे ये चाहता हूँ कि जो भी स्टूडेंट आए उसको मेरी जेन्युइनिटी का पता चले कि मैं यहाँ पे जो भी क्वेश्चन इंक्लूड करता हूँ इस चैनल पे जो भी वीडियो बनाता हूँ उसमें मैं 100% आए हुए क्वेश्चन ही इंक्लूड करता हूँ। और अगर वीडियो देखने के बाद आप लोगों को क्वेश्चन यहाँ पे अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा और ऐसे रेगुलर बेसिस पे RRB NTPC के एग्जाम एनालिसिस के लिए या फिर आने वाले मंथ में जो आपका आरआरसी ग्रुप डी का एग्जाम शुरू होने वाला है उसकी तैयारी के लिए Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल से जुड़ जाइए। और साथ ही साथ उसके लिए आपका काम एक करिए कि नीचे सब्सक्राइब बटन है लाल कलर का, उसको क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन यानी कि घंटे के निशान को दबाना मत भूलिएगा। अब हम देखते हैं यहाँ पे पहला क्वेश्चन सबसे पहले शुरू करते हैं। यहाँ पे पूछा गया है कि गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी। काफ़ी आसान क्वेश्चन था, काफ़ी बार रिपीटेड ये भी क्वेश्चन है। तो गांधी जी को महात्मा की उपाधि दिया था इन्होंने रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने। अब कब दिया था ये पूछ सकता है, तो 1915 ईस्वी में रविन्द्रनाथ टैगोर ने गांधी जी को महात्मा की उपाधि दी थी। इसके कुछ दिनों बाद ही गांधी जी ने रविन्द्रनाथ टैगोर को गुरु जी की उपाधि दी थी। यहाँ पे पहले इस तरह से होता था कि जब कोई किसी को उपाधि देता था तो उसके मतलब, आ, उपलक्ष्य में दूसरा आदमी भी उनको कुछ उपाधि दे देता था। तो गुरु जी की उपाधि दी थी रविन्द्रनाथ टैगोर को गांधी जी ने, और गांधी जी को यहाँ पे महात्मा की उपाधि दी थी रविन्द्रनाथ टैगोर ने। अगला क्वेश्चन है, पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो पानीपत का प्रथम युद्ध, प्रथम युद्ध हुआ था 21 अप्रैल 1526 को। और ये पूछ सकता है कि किसके किसके बीच हुआ था, तो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में ये पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था। तीसरा क्वेश्चन है, हिंदुकुश पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी कहाँ कौन सी है? तो हिंदुकुश पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी है तिरिच मीर, जिसकी ऊंचाई है 7708 मीटर। और अगर ये पूछा जाए कि तिरिच मीर किस देश में है तो ये पाकिस्तान में है। ठीक है फ्रेंड्स, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम, चौथे क्वेश्चन की तरफ। संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि यूएनओ, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का नाम किस देश के राष्ट्रपति ने दिया था? तो ये दिया था अमेरिका के राष्ट्रपति थे। वहाँ पे अगर आपके ऑप्शन में अमेरिका था तो अमेरिका सही हो जाएगा, और अगर राष्ट्रपति का नाम पूछा था तो उनका नाम था फ्रैंकलिन रूजवेल्ट। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र संघ का नाम दिया था अमेरिका के राष्ट्रपति फ्रैंकलिन रूजवेल्ट ने। पांचवा क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ध्वज यानी कि तिरंगा किसने बनाया था, यानी कि तिरंगे का निर्माण किसने किया था? तो इनका नाम है पिंगली वेंकैया। ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है। छठवां क्वेश्चन है, यूनिसेफ के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो अगर सिर्फ ब्रांड एम्बेसडर पूछा था तो 2010 में बनाई गई थी प्रियंका चोपड़ा यूनिसेफ की ब्रांड एम्बेसडर। लेकिन अगर हाल ही की न्यूज़ है, अगर यूनिसेफ के युवा ब्रांड एम्बेसडर के बारे में बत-, यहाँ पे पूछा गया था तो युवा ब्रांड एम्बेसडर है जो आपको पता है कि गोल्डन गर्ल के नाम से जानी जाती है हिमा दास, इनको यूनिसेफ का युवा ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका, रेडियो धर्मिता की एसआई यूनिट पूछी थी, तो रेडियो धर्मिता की एसआई यूनिट होती है बैकरेल।
नेक्स्ट आपका योजना से संबंधित क्वेश्चन था, कुसुम योजना से संबंधित क्वेश्चन था कि कुसुम योजना क्या है। तो कुसुम योजना के अंतर्गत यहाँ पे मैं डिटेल में आप लोगों को बता देता हूँ कि बिजली के संकट के कारण जो किसान सिंचाई नहीं कर पाते अपने खेतों की, तो उस बिजली के संकट को दूर करने के लिए वहाँ पे गवर्नमेंट अपनी तरफ से सोलर पैनल देगा, जिसकी सहायता से किसान बिजली उत्पन्न, बिजली की सहायता से पानी अपने खेतों में भर सकते हैं। ठीक है, अगर किसान यहाँ पे कुसुम का फुल फॉर्म पूछा जाए तो के यू एस यू एम इसका फुल मतलब जो मीनिंग है उसका फुल फॉर्म होता है किसान ऊर्जा सुरक्षा उत्थान महाअभियान। ठीक है, कुसुम का फुल फॉर्म यहाँ पे है, देख लीजिएगा इसको। और ये पीडीएफ मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, बिल्कुल फ्री में है, तो उसको जाके आप डाउनलोड कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे नवा क्वेश्चन, कम से कम आठ से दस बार ये पूछा जा चुका है क्वेश्चन अलग अलग तरीके से। यहाँ पे क्वेश्चन देख लीजिए है, विजया बैंक और देना बैंक का विलय किस बैंक में हुआ? तो इस बैंक का नाम तो आप लोगों को रट गया होगा अगर आप रेगुलर बेसिस पे यहाँ पे मेरी एनालिसिस देखते हैं तो। इस क्वेश्चन का आंसर है बैंक ऑफ बड़ौदा। कभी कभी ये क्वेश्चन इस तरीके से पूछ लेता है कि बैंक ऑफ बड़ौदा में किन दो बैंकों का विलय हुआ। ठीक है, और आज इसी को जस्ट उल्टा करके पूछा है, विजया बैंक और देना बैंक का विलय किस बैंक में हुआ, तो दोनों सेम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेस्कटॉप लैपटॉप किस प्रकार के कंप्यूटर हैं? तो डेस्कटॉप लैपटॉप आपका माइक्रो जो प्रकार होते हैं, जैसे माइक्रो हो गया, मिनी हो गया, सुपर हो गया, तो जो डेस्कटॉप होते हैं जो घर में हम लोग पर्सनल कंप्यूटर यूज करते हैं या फिर लैपटॉप आप देखे ही होंगे, ये आपका माइक्रो कंप्यूटर के प्रकार हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा है, शरीर का एक भाग होता है जिसकी जो आकृति होती है वो जे आकार की होती है, जो जे अक्षर वाला होता है, वो वर्ड वाला जे, उस आकार का कौन सा शरीर का अंग होता है? तो यहाँ पे स्टोमक होता है, जिसको हम आमाशय के नाम से भी जानते हैं, इसका आकार जे आकार का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यहाँ पे पूछा गया है, भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? अभी कुछ दिन पहले आपके तीन चार दिन पहले आपका एग्जाम में पूछा गया था कि विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है, लेकिन आज पूछा गया भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा बुलर झील, जो कि आपका कहाँ पे स्थित है? जम्मू कश्मीर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व किस देश से लिया गया हमारे संविधान में? तो आपको पता है अलग अलग जगहों से हमारे संविधान में चीज़ें ली गई हैं। इसी तरह यहाँ पे पूछा गया है, कुछ दिन पहले पूछा गया था कि जो यहाँ पे आपातकाल की स्थिति लगाई जाती है वो किस देश से लिया गया था, तो उस देश का मतलब उस क्वेश्चन का आंसर था आपका जर्मनी। लेकिन आज जो क्वेश्चन पूछा गया है वो पूछा गया है स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व किस देश से लिया गया हमारे संविधान में, तो ये क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपका फ्रांस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपने यहाँ पे पूछा गया है नासा ने कौन सी जो उपग्रह लॉन्च किया अभी जल्दी ही, जो पता लगाएगा कि ग्लेशियर और समुद्र के जो बर्फ है उसमें क्या बदलाव हो रहा है। तो यहाँ पे पूछा गया था, उसमें ऑप्शन था आपका आई सेट टू, ये बिल्कुल सही आंसर होगा। तो चौदह क्वेश्चन का आंसर, चौदह नंबर के क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा आई सेट टू।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 2019 में यूथ गेम्स में सबसे कम उम्र का जो स्वर्ण पदक विजेता शूटर था, यानी कि निशानेबाजी में 2019 में सबसे कम उम्र के विजेता का नाम पूछा था। तो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा अभिनव साव। ठीक है, सोलह क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पे देख लीजिए, the soul of a new machine को निम्न में से कौन सा पुरस्कार मिला। यह किताब है the soul of new machine, इसको कौन सा पुरस्कार मिला था? तो इस बुक को पुरस्कार मिला है पुलित्जर, पुलित्जर पुरस्कार मिला है the soul of a new machine को। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्रह नंबर का क्वेश्चन, उन्नीस सौ सत्तानवे से 2006 तक यूएन का महासचिव कौन था? यानी कि सेक्रेटरी जनरल उन्नीस सौ सत्तानवे से 2006 तक निम्न में से कौन थे? वहाँ पे एक ऑप्शन थे कोफी अन्नान, ये आपका 2006 तक, उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर 2006 तक यूएन के महासचिव थे। अगर ये पूछा जाए कि इनको कौन सा पुरस्कार मिला था तो दो हज़ार, इनको 2001 में नोबेल शांति पुरस्कार दिया गया था कोफी अन्नान को। यहाँ पे अगर ये भी पूछ लेता है कि कोफी अन्नान किस देश के निवासी थे तो कोफी अन्नान घाना के निवासी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है अठारह नंबर का, जो कि आज के वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, लेकिन यहाँ पे मैंने पूरी कोशिश की है कि जितने भी क्वेश्चन आप लोगों को दिखाऊं हंड्रेड परसेंट आए हुए क्वेश्चन दिखाऊं विद हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट आंसर के साथ। तो यहाँ पे देख लीजिए अठारहवां क्वेश्चन है, आलू प्याज टमाटर की कीमतों को स्थिर करने के लिए सरकार ने कौन सी योजना शुरू की? तो हाल ही में ये योजना शुरू की गई है, आलू प्याज टमाटर इस तरीके से अट्ठारह ऐसे प्रोडक्ट हैं जिनके दाम को स्थिर रखने के लिए सरकार ने योजना शुरू की है, उसका नाम है ऑपरेशन ग्रीन। तो ये थे आज की वीडियो के सारे क्वेश्चन दोस्तों। अगर वीडियो देखने के बाद आप लोगों को लगे कि हाँ मैंने यहाँ पे आप लोगों के लिए मेहनत की है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा और रेगुलर बेसिस पे ऐसी वीडियो देखने के लिए Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा लीजिए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।